तो हेलो दोस्तों माटेल मेकेनिकल यूटूब में आपका स्वागत है तो गैज आप टूविलर के लगते रिलेटेड वीडियो देखना चाहते हो तो गैज हमारी चैनल सस्क्राइब कर देए क्योंकि टोटल ही रिलेटेड वीडियो टूविलर के लगते रिलेटेड वीडिय यो हम share करेगे तो डेखिया आज मेरे पास आए तो गई देखिए में सुजू की एक्सेस के बारे में बात करने वाला हूँ तो गई देखिए सुजू की एक्सेस का डी क्लच लिवर है यानि के डी कंप्रेसर पट्टी कुछ लोग इसको बोलते है कुछ लोग अलग-अलग लेंगेस में उसको बोलते है तो गैज देखें यह सुजु के एक्सेस का डी क्लच लिवर है यानि के डी कंप्रेसर पट्टी उसको बोलते है और उसको किस तरफ होगा तो गाई देखिए यह उसको बोलते है डी क्लस्ट लीवर उसके MRP quality सब कुछ इस पर दी गई है तो गाई देखिए कुछ mechanical भाई उसको अलग-अलग language में उसको बोलते है और उसको English में उसको बोलते है डी क्लस्ट लीवर तो अलग-अलग तरीकिस को बोला जाता है तो गाई देखिए यह है सुजुकी access और उसके जो डी क्लस्ट लीवर जो फिटिंग किस तरह किया जाता है तो आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हो तो सबसे पहले देखिए गाई दिये है उसका timing चकर तो मैं marking से बताऊंगा तो यह lining किया गया है वह उसका timing है देखिए वह marker से मैं आपको live दिखाने वाला हो तो वह marker की lining है और देखिए वह से यहाँ पर हो फिटिंग होगा उसका एलेंग की बोल्ट और यहाँ डी क्लस्ट लीवर फिटिंग होगा और यहाँ जो से देवो spring फिटिंग होगा तो देखिए total मिला के cool मिला के फोर सेथ है उसके और कौन-कौन सेथ पर क्या फिटिंग होगा तो आज का इस studio में मैं आपको live दिखाने वाला हो तो गई सबसे पहले देखिए यह मैं लगाऊंगा उसका timing चक्कर timing चक्कर लगाने के बाद उसका लगेगा declust liver तो गई यानि के decompressor वट्टी तो सबसे पहले देखिए यह उसकी camera free होनी चाहिए तबी वो timing सही आएगा तो गई देखिए timing के बारे में video मैं ने upload कर दिया है तो मेरी channel में जाके open करके आप देख सकते हो सुझु की access का timing कहा पे रखा जाता है इस video में मैं तो गई दे center में उसका timing मिलाना है और timing लगाने के वक्त की camera free होनी चाहिए piston टॉप पे रहना चाहिए तो गई आज का इस video में मैं आपको उसका जो decompressor lever हो यानि के decompressor पट्टी के बारे में बात करने वाला हो उसका fitting उसका setting कहा पे रखा जाता है तो गई देखिए जो lining वाला marking ता बिल पे लगेगा उसका link की bolt तो गई देखिए decompressor lever को देखिए इस तरह आपको उसकी जगह में install करना है तो सबसे पहले वह पास्टे को आला fiber है उसकी spring उसमें लगा देना है उसके बाद देखिए इस तरह लगा देना है देखिए उसके groove में देखिए उसको इस तरह लगा दे देखिए जो चोटा वाला सेत्ता यहां में फशा देना है वोज cancer के बाद गाई देखिए उसको पर की तरह गुमाना है पूरा देखिए इस तरह गुमा के लोही की जो पत्टी आती है लोग देखिए उसको इस तरह रखना है देखिए ये पुरा fitting हो गया य है तो गाई द दिखाऊंगा देखिए इस तरह रखना है और उसका compression आ गया देखिए और उसको tension में रखना है देखिए वो इस तरह work करेगा अगर गाई इस तरह work नहीं करेगा तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी सुचु की axis और kick से भी स्टार्ट नहीं होगी और आप जब cell लगा होगे तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होगे तो गाई देखिए यह लगाना जरूरी है तो देखिए यह उसका जो दो एलेंग की बोल्ट है वो मों पिटिंग कर देता हूं तो गाई देखिए सुचु की access में यह डी क्लस्ट लिवर यानि के डी कंप्रेसर पट्टी लगाना जरूरी है अगर आप लगाना भूल गए तो शायद आपकी गाड़ी स्टार्ट भी नहीं होगी और किक स्टार्ट से भी स्टार्ट नहीं होगी और ज्यादा कीक माननी पड़े किये आपको इससे लिए कंपने उसको डी कंप्रेसर पट्टी लगाना जरूरी है तो तो guay, यही विडियो था, डिकम्प्रेसर पत्टी लगाने का, तो guay, देखे, इस तरह डिकम्प्रेसर पत्टी का टाइमिंग आता है, और इस तरह सुजु की एक्षेस में, डिकम्प्रेसर को फिटिंग किया जाता है, और उसको विर्क करता है, में आपको फिर से दिखाऊंगा तो गाज देखिए वो डिकलास लिवर भी ने लगा दिया है तो गाज देखिए अलग अलग लेंगवेज मूँ उसको बोला जाता है तो गाज हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना सस्क्राइब कर देना शेयर कर देना इस सारे झाल